Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. मैं Sanjeev Rathore एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं कंटेंट से भरपूर इस बेहतरीन क्लास में। छोटा सा टाइम देना है, कम से कम समय देकर के आप ज्यादा से ज्यादा कंटेंट तैयार कर सकते हो। पेन कॉपी लेकर बैठना, अपने नोट्स प्रॉपर तरीके से तैयार करना और इनका यूज करना। जो हमारी लाइव क्लासेस होती हैं Unacademy पर या यूट्यूब पर, उनमें इनके क्वेश्चंस कराए जाएंगे, उन क्वेश्चन सेशंस को जरूर ज्वाइन करिएगा। Unacademy पर अगर आप मेरी क्लास लेना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हो मेरा नाम सर्च करके, और फॉलो करेंगे तो कम्युनिटी पर आपको सारे पीडीएफ भी फ्री मिल जाएंगे। जब आप कम्युनिटी पर जाएंगे तो सारे पीडीएफ फ्री मिल जाएंगे और फॉलो कर लेंगे तो जो भी मेरी क्लासेस होती हैं वो आसानी से आपको मिल जाएंगी। हम आपके साथ डिस्कस करेंगे प्रपोजिशन के वो एक्सप्रेशंस जिनमें प्रपोजिशन का यूज नहीं किया जाता है और इसमें स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा गलतियों का भी सामना करना पड़ता है। सबसे पहला रूल आपके सामने है, जरा ध्यान से इसको समझने का प्रयास करना। कुछ वर्ब्स आपके सामने फिक्स है, इनके साथ कभी किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं होता। वो वर्ब कौन-कौन सी है? Wearing, considering, concerning, during, notwithstanding, pending, regarding, respecting, touching. इनके साथ ये ऐसे एक्सप्रेशंस हैं जिनके साथ कभी प्रपोजिशन का यूज नहीं किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम देखें, barring a few incidents the atmosphere was otherwise peaceful. Barring few incidents, कुछ घटनाओं को छोड़कर जो एटमॉस्फेयर था, माहौल था, वो शांतिपूर्वक था। तो देखो वेरिंग के साथ यहां पर हमने किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं किया। वैसे वेरिंग के साथ किसका यूज कर देते हैं? ऑफ का यूज करके गलतियां पूछ ली जाती। Notwithstand his weak position he stood his ground manfully. कमियों के बावजूद, ढेर सारी कमजोरी होने के बावजूद वो अपनी जगह पर स्थिर बना रहा। तो ये जो वर्ड्स हैं इनके साथ कभी आप किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं करेंगे और ये सीजीएल, सीडीएस और एनडीए के लिए बेहद खास कॉन्सेप्ट है। उसके बाद आपके सामने रूल टू आता है जो नो प्रपोजिशन से रिलेटेड एक और खास कॉन्सेप्ट है। क्या कहता है ये? mts हुआ, chsl हुआ, सीडीएस को छोड़ दीजिए, स्टेनोग्राफर हुआ या फिर एयरफोर्समैन के क्वेश्चन आते हैं। कौन-कौन से वर्ड्स हैं? कभी भी नेक्स्ट आ जाए, लास्ट हो, दिस हो, दैट हो, एवरी हो, एनी हो, ऑल हो, ईच हो, टुडे, बिफोर, टुमारो, इनसे पहले कभी किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं किया जाता। और आपने देखा होगा सेंटेंस इंप्रूवमेंट में इनके खूब क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो देखो, I met him last Sunday, अगर केवल संडे होता तो हम ऑन संडे यूज करते, लेकिन इसके साथ लास्ट आया हुआ है तो इसके साथ किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं होगा। ये जो वर्ड्स हैं इनके साथ कभी कोई प्रपोजिशन यूज नहीं होगा। ये इतने सारे एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं, इसका पीडीएफ भी आपको हमारी जो प्रोफाइल पर कम्युनिटी है वहां पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। उसके बाद देखो, ये सबसे खतरनाक रूल है प्रपोजिशन का, सबसे ज्यादा गलतियां करते हैं स्टूडेंट्स इसमें। क्या है कि अगर ये वर्ब एक्टिव वॉइस में यूज हुई है, ध्यान देना, ये जो वर्ब्स हैं इनका यूज एक्टिव वॉइस में करो तो इनके साथ कभी किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं होगा। लेकिन इनमें से कुछ वर्ब्स ऐसी भी हैं जो पैसिव वॉइस में प्रपोजिशन ले लेती हैं, जैसे accompany, afford, answer, ascend, ask, assist, inform, examine, enter, discuss, describe, combat, climb, benefit, attack, investigate, love, obey, order, pervade, pick, precede, probe, reach, violate, succeed, sign, resist, resign, resemble, request, recommend. आप पहली नजर में ये मान के चलो कि इनके साथ प्रपोजिशन नहीं आएगा। अब दूसरी नजर कभी-कभी धोखा खा जाती है, उसके लिए जो प्रैक्टिस सेशंस होते हैं उनको ज्वाइन कर लो। आप ये मान के चलो कि इनके साथ हम प्रपोजिशन का यूज नहीं करेंगे। फिर एक्टिव और पैसिव वाला जो फंडा रहा उसके लिए जो प्रैक्टिस क्लासेस हैं, अब आप कहोगे सर ये इतने सारे याद कैसे रखने हैं, याद आसानी से हो जाएंगे अगर आप डेली प्रैक्टिस करोगे। प्रैक्टिस के लिए सिक्स पी एम आपके पास यूट्यूब पर सेशन है, wifistudy पर, इस सेशन को आप ज्वाइन कर सकते हो। प्रैक्टिस के लिए Unacademy पर आपके लिए एट पी एम सेशन है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हो। तो ये सेशन आपके प्रैक्टिस के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद देखो रूल फोर आपसे क्या कहता है। रूल फोर आपसे कहता है, ध्यान से समझना इसको। रूल फोर कह रहा है कि expression containing words like height, किसी भी सेंटेंस में हाइट बताई जा रही हो, लेंथ बताई जा रही हो, शेप बताया जा रहा हो, साइज बताया जा रहा हो, कलर, एज, एरिया, वॉल्यूम, ये अगर बताए जा रहे हो तो इनके साथ भी अगर by the verb be without a preposition, इनके साथ कभी भी इज एम आर आ जाए, क्या आ जाए, is am are was were, अगर ये वर्ब कभी इनके साथ है तो इनके साथ भी कभी कोई प्रपोजिशन यूज नहीं होगा। ध्यान दो, कभी हाइट बताई जा रही हो, लेंथ बताई जा रही हो, शेप बताया जा रहा हो, साइज बताया जा रहा हो, कलर बताया जा रहा हो, एज बताई जा रही हो, एरिया बताया जा रहा हो, वॉल्यूम बताया जा रहा हो, और वर्ब कौन सी यूज है, is am are was were अगर यूज हो जाए तो इनके साथ भी कभी कोई प्रपोजिशन यूज नहीं होगी। देखो आर आर, इसमें भी आर, इसमें इज, इसमें इज, और सब में किसी में शेप, किसी में हाइट, किसी में एरिया बताया जा रहा है, और इसके साथ कभी किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं होता है। ये थोड़ा ध्यान रखना इंप्रूवमेंट के लिए। उसके बाद आपके सामने है, आपने देखा होगा कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ते हो या दूसरे टॉपिक पढ़ते हो, जैसे हम कहते हैं कि ये कार, अ, चार घंटा प्रति किलोमीटर चलती है। अब प्रति किलोमीटर के लिए आप या तो एट यूज करो, पर यूज करो, लेकिन जब भी हम इस तरह की चीजें यूज करते हैं। 3 times a day, 50 miles an hour, 20 rupees a kilo, इस तरह के एक्सप्रेशंस अगर आते हैं तो इनके साथ आर्टिकल यूज करते हैं, कभी किसी प्रपोजिशन का यूज नहीं होगा। इनके साथ कभी प्रपोजिशन नहीं। आर्टिकल के तौर पर आप किसका यूज करेंगे? आर्टिकल के तौर पर आप ए और एन का यूज करेंगे। आज शाम को जो 8 बजे का सेशन है वो आपका इसी पर डिपेंड रहेगा, तो इनके क्वेश्चंस आपके लिए सॉल्व हो जाएंगे। एक दिन में I think 5 concept अगर आप सीखें और उनसे 20 क्वेश्चन सॉल्व कर लें तो इतना ही काफी है। इससे ज्यादा करेंगे तो उनको डाइजेस्ट करना मुश्किल होगा। कम सीखो, सॉलिड सीखो, ढेर सारी प्रैक्टिस करो ताकि दोबारा सीखी हुई चीज में गलतियां ना हो। Unacademy प्लस पर अभी तक अगर आप नहीं जुड़े हैं तो daily live class, weekly test, structured courses, unlimited access, ढेर सारे आपके लिए फीचर्स होते हैं। Unacademy प्लस पे आप जुड़ सकते हो। आप सभी लोगों के लिए 27 फरवरी को एक Scholarship Test है जिसमें आप लैपटॉप, स्मार्टफोन, JBL, earbuds जीत सकते हो। इसके लिए आपको संजीव 10 कोड का यूज करके इनरोल करना है और इनरोल करेंगे तो ही आप इस टेस्ट को फ्री में दे सकते हैं। फरवरी के ऑफर चल रहे हैं, 6 मंथ्स में 1 महीना फ्री, 1 साल में 3 महीना और 2 साल में 6 महीने का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल रहा है। Unacademy प्लस पर आप यूनिकॉर्न बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ढेर सारी टेस्ट सीरीज आपको Unacademy पर मिलती है, इनका यूज आप अपनी स्पीड एंड एक्यूरेसी के लिए कर सकते हो। आइकॉनिक फीचर्स के साथ जुड़ते हैं तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी, live session, डाउट सेशन, हर जगह पर आप प्रायोरिटी पा सकते हो। रेज एंड फीचर का यूज करेंगे तो आप टीचर से इंडिविजुअली कॉल के माध्यम से कनेक्ट हो सकते हो। CHSL के लिए मेरा अपना इंडिविजुअल बैच है जिसमें इंग्लिश की क्लास रोज शाम को 5 बजे होती है। इसे आप इस रेफरल कोड के द्वारा यूज करके जुड़ सकते हो। जब भी आप कोई डाउट पूछे तो आपको केवल डाउट को सबमिट करना होता है और आपको डाउट का सॉल्यूशन मिल जाएगा। जब आप कोई सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप रेफरल कोड के तौर पर ये संजीव 10 यूज करेंगे तो 10% डिस्काउंट और जो भी अवेलेबल नए ऑफर होंगे उन ऑफर्स का आप फायदा उठा सकते हो। इस क्लास का पीडीएफ आपको कहां मिलेगा? सबसे पहले तो आप हमें Unacademy पर फॉलो करिएगा, सर्च करना मेरा नाम और वहां से आप Unacademy पर फॉलो कर पाओगे। जब आप फॉलो कर लेंगे तो आपको नीचे दिखेगा एजुकेटर्स कम्युनिटी और उस कम्युनिटी पर जब आप क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको आज का पीडीएफ मिल जाएगा। कॉन्सेप्ट का पीडीएफ मैंने सुबह पोस्ट किया था, ये वाला पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, तो जा करके अपना पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही। ये शॉर्ट एंड स्वीट सेशन आपको कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा, ताकि इस तरह के सेशंस हम रेगुलर आपके लिए प्लान कर सकें और कम से कम समय में ज्यादा कंटेंट के माध्यम से आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करा सकें। यूट्यूब और Unacademy पर हमारी क्लासेस को जरूर देखें और अपनी इंग्लिश को सबसे मजबूत सब्जेक्ट के तौर पर देखें। Thank you, जय हिंद।